दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं Angel One में आप कमोडिटी की ट्रेडिंग किस तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं Angel One के ऐप के ऊपर। सबसे पहले तो हम टाइमिंग जान लेते हैं commodity trading की, उसके बाद जानेंगे कि कौन सी कौन सी commodities आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। पहले तो कमोडिटी की जो टाइमिंग होती है वो सुबह नौ बजे कमोडिटी की ट्रेडिंग शुरू होती है और रात साढ़े ग्यारह बजे तक आप उसमें ट्रेडिंग कर सकते हो। Angel One के जो स्क्वायर ऑफ टाइमिंग है, ऑटो स्क्वायर ऑफ टाइमिंग है, वो है सवा ग्यारह बजे। मतलब आप, आप अगर कोई ट्रेड इंट्राडे के लिए ले रहे हो और सवा ग्यारह बजते हैं और आप ट्रेड स्क्वायर ऑफ नहीं करते हो तो Angel One आपके लिए ऑटोमेटिकली सवा ग्यारह बजे के बाद वो ट्रेड एग्जीक्यूट कर देगा और आपको वहाँ पे एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ेंगे। तो इंट्राडे के लिए आप अगर कर रहे हो तो आपको सवा ग्यारह से पहले आपका जो पोजीशन है वो एग्जिट करना होगा। commodities दो प्रकार की होती है। पहली होती है एग्री commodities. एग्री commodities में कॉटन, चना दाल, सोयाबीन इस तरीके की चीज़ें आपको ट्रेड करने के लिए मिल जाती है। दूसरी होती है non agri commodities. Non agri commodities में आपको मेटल्स जैसे कि गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया या फिर एल्यूमिनियम हो गया, जिंक हो गया, इस तरीके की commodities ट्रेड करने के लिए मिलती है। उसके साथ साथ आप क्रूड ऑयल में, नेचुरल गैस में भी ट्रेड यहाँ पे ले सकते हो। एग्री commodities के लिए एक्सचेंज जो होता है वो है एनसीडीएक्स और नॉन एग्री commodities का जो एक्सचेंज है वो है एमसीएक्स। तो इस तरीके के दो एक्सचेंज यहाँ पे होते हैं जहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हो। अब देखते हैं किस तरीके से ट्रेड लेना है। तो जो भी commodities के लिए आप सिलेक्ट करते हो ट्रेड करने के लिए, उसकी अलग सी वॉच लिस्ट बनाना आसान होता है, क्योंकि वहाँ पे आपको ट्रैक करना आसान होता है कि कौन सी commodities का एनालिसिस कैसे करना है, और वॉच लिस्ट में अगर सामने रहेगा तो आप उसमें ट्रेड अच्छी तरीके से और जल्दी से कर सकते हो। आप देख सकते हैं हमने नेचुरल गैस, सिल्वर, गोल्ड और क्रूड ऑयल जैसी commodities ऐड करके रखी है। सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे वॉल्यूम होता है वो क्रूड ऑयल में होता है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे वॉल्यूम निकल के आता है। तो जहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा होगा वहीं पे ट्रेडिंग अच्छी खासी दिखाई देती है और प्राइस में वोलेटिलिटी भी वहाँ पे अच्छी खासी दिखाई देती है। तो अगर आपको क्रूड ऑयल बाय करना है तो सिंपली आपको यहाँ पे क्रूड ऑयल के ऊपर सिलेक्ट करना होगा। उससे पहले जानते हैं कि कौन से कौन से तरीके से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं commodities में। एक होता है फ्यूचर और दूसरा होता है ऑप्शन। हालांकि ऑप्शन में यहाँ पे वॉल्यूम बहुत कम होता है, तो बहुत सारे लोग जो होते हैं वो फ्यूचर में ही ट्रेड करते हैं। ऑप्शन में वॉल्यूम कम होता है तो प्राइस की जो मूवमेंट होती है वो बहुत स्लो हो जाती है, और ऑप्शन में टाइम डीके और इंट्रिंसिक वैल्यू का भी होता है, तो जितनी आपकी मूवमेंट स्लो हो जाएगी उतना आपका टाइम डीके ज़्यादा हो जाएगा। तो मोस्टली यहाँ पे फ्यूचर में ही ट्रेड किया जाता है। अब फ्यूचर में ट्रेड कर रहे हो तो उसकी एक्सपायरी होगी, तो हर कमोडिटी की जो एक्सपायरी डेट होती है वो अलग-अलग होती है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं क्रूड ऑयल की एक्सपायरी नवंबर की 18 तारीख को है, सिल्वर की एक्सपायरी 3 दिसंबर है, गोल्ड की एक्सपायरी 3 दिसंबर है, एल्यूमिनियम की एक्सपायरी 30 नवंबर है, गोल्ड जिनी का जो है वो 30 नवंबर है, गोल्ड पेटल का 30 नवंबर है और नेचुरल गैस का 24 नवंबर है। तो डिफरेंट डिफरेंट एक्सपायरी को ये कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं वो एक्सपायर हो जाते हैं। तो डेट आपको पता होनी चाहिए कि कौन सा कॉन्ट्रैक्ट कौन सी डेट पे एक्सपायर हो रहा है। अगर आपको बाय करना है तो क्रूड ऑयल फ्यूचर के ऊपर आप बाय कर सकते हो। ऐड करने के लिए आप डिफरेंट commodities ऐड भी कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आप यहाँ पे क्रूड ऑयल टाइप करते हो तो क्रूड ऑयल अगर आप देखोगे तो तीन कॉन्ट्रैक्ट आपको अवेलेबल हो जाते हैं हर एक फ्यूचर के ट्रेड करने के लिए। नवंबर का फ्यूचर, दिसंबर का फ्यूचर, जनवरी का फ्यूचर। जैसे निफ्टी में तीन फ्यूचर आपको अवेलेबल हो जाते हैं ट्रेड करने के लिए, वैसे ही commodities के भी तीन फ्यूचर आपको ट्रेड करने के लिए अवेलेबल हो जाते हैं। उसी उसी के साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन का यहाँ पे डेटा भी हमें दिखाई दे रहा है, वो आप ट्रेड करने के लिए ले सकते हैं। दिसंबर का अगर फ्यूचर हमें ऐड करना है तो इस तरीके से हम ऐड कर देंगे। दिसंबर का फ्यूचर यहाँ पे ऐड हो रहा है, ये उसकी प्राइस चल रही है। बाय करने के लिए उसके ऊपर क्लिक करना है, बाय के ऊपर जाना है। आप सेल भी कर सकते हो क्योंकि ये फ्यूचर में है, तो आप पहले सेल करके बाद में उसे बाय करके प्रॉफिट कमा सकते हो। तो यहाँ पे आपको लॉट एंटर करना होता है, जितने भी लॉट या फिर जितने शेयर्स आप बाय करना चाहते हैं। अब यहाँ पे एक लॉट का मतलब होता है 100 बैरल, 100 बैरल का एक लॉट होता है। तो यहाँ पे आपको एंटर करने के लिए एक या फिर दो या फिर तीन ऐसे मल्टीपल्स की यूज़ होता है। अगर आप एक करते हो तो 100 बैरल आपके बाय हो जाएंगे। एक लॉट आपको बाय करने के लिए एक लाख सत्ताईस हज़ार की ज़रूरत होगी, जबकि एक लॉट की पूरी एक लॉट की वैल्यू यहाँ पे दिखाई दे रहा है पाँच लाख नब्बे हज़ार। लेकिन यहाँ पे आपको लिवरेज मिल जाता है, मार्जिन मिल जाता है, इसकी वजह से एक लाख सत्ताईस हज़ार में एक लॉट आप बाय कर सकते हो। आप ये पोजीशंस इंट्राडे के लिए भी लग सकते हो या फिर कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो। कैरी फॉरवर्ड अगर आप करते हो तो आपको एक्सपायरी डेट पता होनी चाहिए, जिस जहाँ तक आप एक्सपायर, जिस एक्सपायरी तक आप ये पोजीशंस होल्ड करोगे। अगर आप करंट मंथ सेलेक्ट करते हो तो लास्ट डेट आपको पता होनी ज़रूरी है। अगर आप नेक्स्ट मंथ सेलेक्ट करते हो तो नेक्स्ट मंथ की जो एक्सपायरी डेट है वो आपको पता होनी चाहिए, तब तक वो स्टॉक आप या फिर वो कॉन्ट्रैक्ट आप होल्ड कर सकते हो। लिमिट और मार्केट के बारे में फिर से एक बार मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि ऑलरेडी मैंने हर वक्त जब मैं बाय ऑर्डर सेल ऑर्डर के बारे में बताता हूं तो लिमिट और मार्केट के बारे में बता देता हूं। तो I hope आपको सारी चीज़ें अभी समझ में आ गई होगी।
फिलहाल तो हम यहाँ पे ट्रेड लेके नहीं दिखा रहे, सिर्फ आपको प्रोसेस समझा रहे हैं क्योंकि हमने यहाँ पे मार्जिन ऐड नहीं किया है। वैसे भी मैं commodities में थोड़ा कम ही ट्रेड करता हूँ। तो आप यहाँ पे बाय का ऑर्डर लगा सकते हो, बाय कर सकते हो, या फिर आप जो भी मार्केट का एनालिसिस है आपका, जो भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, अगर आप मंदी का ट्रेड लेना चाहते हो तो पहले सेल कर सकते हो, अगर आप तेज़ी का ट्रेड लेना चाहते हो तो पहले बाय करके यहाँ पे ट्रेड आपका इनिशिएट कर सकते हो। तो बाय के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप बाय के ऊपर क्लिक करोगे आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा और पोजीशंस में ये सारे ऑर्डर आपको दिखाई देंगे और वहीं से आप सेल भी कर सकते हो, जो भी आपका प्रॉफिट है वो बुक कर सकते हो, या फिर Stop loss अगर हिट हो जाए तो Stop loss भी वहाँ से ही सेल आप कर सकते हो। तो क्रूड ऑयल का हमने यहाँ पे देखा कि एक लॉट होता है 100 बैरल का। उसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट जो commodities होती है उनके अलग-अलग तरीके के लॉट होते हैं। जैसे हम नेचुरल गैस के बारे में अगर देखें तो नेचुरल गैस अगर हमें बाय करना है तो उसका एक लॉट होता है 1250 का, एक्सपायरी है 24 नवंबर की, लॉट है 1250 का। टोटल यहाँ पे ट्रेडेड जो एक लॉट की वैल्यू है वो है चार लाख सत्तर हज़ार रुपये। लेकिन आप यहाँ पे मार्जिन यूज़ कर सकते हो तो एक लाख बासठ हज़ार में आपका पूरा नेचुरल गैस का 1250 का शेयर्स यहाँ पे बाय हो जाता है। जो भी प्राइस आपको एंटर करनी है वो कर सकते हो, सेम इंट्राडे भी कर सकते हो और कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो। कैरी फॉरवर्ड कब तक करोगे? 24 नवंबर तक। 24 नवंबर को ये आपको एग्जिट करना होगा। इस तरीके से आप यहाँ पे नेचुरल गैस भी बाय कर सकते हो। गोल्ड में अगर आपको बाय करना है तो तीन तरीके होते हैं गोल्ड में बाय करने के। नॉर्मल गोल्ड आप जब बाय करोगे तो आपको यहाँ पे एक लॉट बराबर 100 ग्राम, मतलब एक तोला जो होता है वो आपको यहाँ पे ट्रेड करने के लिए मिल जाएगा। उसकी जो टोटल वैल्यू है वो उन-, उनचास लाख रुपए है। लेकिन आप मार्जिन अगर यूज़ करते हो तो आपको चार लाख तिरपन हज़ार में एक, अ, लॉट आप बाय कर सकते हो, जिसकी प्राइस चल रही है उनचास हज़ार पैंसठ रुपये। तो इस तरीके से आप यहाँ पे इंट्राडे और कैरी फॉरवर्ड का ट्रेड भी ले सकते हो। गोल्ड ट्रेड करने के ये एक पहला तरीका है। लेकिन आपका अगर आपके पास कैश कम है, आपके पास इतना अमाउंट नहीं, इन्वेस्टमेंट अमाउंट नहीं है, तो आप पूरा गोल्ड यहाँ पे नहीं खरीदते हैं। आप गोल्ड पेटल भी खरीद सकते हैं और या फिर आप गोल्ड जीन, जो यहाँ पे दूसरा अवेलेबल है ऑप्शन गोल्ड गिनी करके है, वो भी बाय कर सकते हैं। गोल्ड पेटल अगर आप बाय करते हो तो आप एक लॉट का मतलब होता है एक ग्राम, तो एक ग्राम सोना आप यहाँ पे बाय करते हो जिसकी प्राइस है चार हज़ार नौ सौ, और अगर आप एक ग्राम बाय करते हो तो चार सौ चौवन रुपये में आप एक ग्राम सोना यहाँ पे बाय कर सकते हो और उसमें ट्रेड कर सकते हो। तो ये बहुत सस्ता तरीका है, लेकिन इसका जो रिटर्न्स है वो भी कम है, क्योंकि एक ग्राम बाय कर रहे हो तो चार हज़ार नौ सौ चौबीस से चार हज़ार नौ सौ पच्चीस हो गया तो आपको एक रुपये यहाँ पे मिलेगा। तो जितना कम यहाँ पे आप बाय करोगे उतना कम आपको वहाँ पे रिटर्न देखने के लिए मिलेगा और उसी के मल्टीपल के हिसाब से आपको वहाँ पे प्रॉफिट या फिर लॉस हो जाएगा। अगर आप गोल्ड गिनी बाय करते हो तो आप यहाँ पे आपको मिलता है, अ, एक ही, एक लॉट का मतलब एक ही होता है, लेकिन यहाँ पे एक गोल्ड गिनी का जो है वो थोड़ा सा कैलकुलेशन अलग हो जाता है। यहाँ पे एक लॉट का मतलब एक ही दिखा रहा है। अगर आपको बाय करना है तो तीन हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये लगेंगे लगभग। ये आप कह सकते हैं कि सात से आठ ग्राम यहाँ पे बाय कर रहे हो। गोल्ड गिनी का जो कैलकुलेशन होता है वो दिखा तो रहा है एक मल्टीपल का, एक लॉट का हिसाब एक, लेकिन ये आठ ग्राम का हिसाब आपको मिलता है। मतलब गोल्ड गिनी आप बाय करते हो तो आठ ग्राम सोना आप बाय कर लेते हो। तो ना दस ग्राम बाय कर रहे हो ना आप एक ग्राम बाय कर रहे हो, तो आठ ग्राम सोना आप यहाँ पे बाय कर लेते हो। तो उतनी प्राइस आपको यहाँ पे देनी होती है या फिर प्ले करनी होती है। जो नॉर्मल गोल्ड है उससे कम यहाँ पे प्राइस दिखाई दे रही है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो डिफरेंस किस तरीके से निकल के आ रहा है। तो सेम तरीके से आप सारी चीज़ें बाय कर सकते हो, जैसे कि कैरी फॉरवर्ड करना है बाय के लिए सेम ऑप्शन, और एक्सपायरी भी आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी होती है और उसी हिसाब से आपको ट्रेड यहाँ पे लेना होता है। एल्यूमिनियम की अगर हम बात करें तो एल्यूमिनियम का जो लॉट होता है वो पाँच हज़ार का होता है। एक लॉट पाँच हज़ार का होता है और एक लॉट की टोटल वैल्यू दस लाख रुपए होती है। लेकिन अगर आप अगर एक लॉट बाय करते हो तो एक लाख बाईस हज़ार में ये एल्यूमिनियम जो है वो बाय कर सकते हो, उसमें ट्रेडिंग आप कर सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों आप commodities में ट्रेड कर सकते हो। Angel One में आपको अच्छा खासा यहाँ पे मार्जिन भी मिल जाता है और सारी चीज़ें आपके सामने अवेलेबल हो जाती है कि एक्सपायरी डेट क्या है और किस तरीके से हमें यहाँ पे ट्रेड करना है। चार्ट अगर आपको देखने हैं तो स्टॉक के ऊपर क्लिक करके आप चार्ट भी देख सकते हो कि किस तरीके से यहाँ पे चार्ट पे कोई ब्रेकआउट आ रहा है या फिर ब्रेकडाउन आ रहा है। तो आप टेक्निकल के बेस पे भी यहाँ पे ट्रेड लेने की कोशिश कर सकते हो और अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट कमाने की कोशिश कर सकते हो। तो I hope आपको commodities के बारे में सारी जानकारी मिल गई होगी इस video से। video पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।